हेलो नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आपको पता है कि UPSSS PET का जो एग्ज़ाम है दोस्तों, यह 20 अगस्त से होना तय है। दोस्तों अगर आप भी UPSSS का एग्ज़ाम देना है आपको भी, तो ज़रूरी है दोस्तों कि क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत कम है और हमें ज़रूरी है कि अपने आप को जांचना कि हम अपने आप को कैसे जांच सकते हैं दोस्तों। हम क्या उस टेस्ट में अपने आप क्वालिफाई मार्क लेकर आ पाते हैं या नहीं आ पाते हैं दोस्तों। तो इसके लिए जब से सिर्फ इसी के लिए नहीं, बाकी कोई भी अगर आप कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हैं दोस्तों, तो सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल करता है दोस्तों, ठीक है, वो टेस्ट। अगर आप मॉक टेस्ट नहीं दे रहे हैं तो आपका कहीं ना कहीं हंड्रेड परसेंट जो आपका कैपेसिटी है उसका आप यूज नहीं कर पाएंगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है कि इससे टेस्ट देने से क्या होता है कि सबसे पहली चीज़ आपको टाइम मैनेजमेंट का पता चलता है और आपको ये पता चलता है कि हमको कौन सा पोर्शन पहले करना चाहिए और कौन सा बाद में करना चाहिए, है ना। तो यानी हम किस तरह से पूरे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से रिवीजन भी कर सकते हैं दोबारा, है ना। यानी इस तरह खेल जो है दोस्तों टाइम मैनेजमेंट का है। तो हम जो आपका टेस्ट बुक है दोस्तों, आपको पता है टेस्ट बुक ये प्रत्येक कंपटीशन के एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो मैंने इसको परचेस किया है और मैं इसको आ, आप देखेंगे कि मैंने इस आ, खुद सॉल्व किया है और उसके बाद मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। और भी पूरा फुल एक्सप्लेनेशन करूँगा दोस्तों, हर एक क्वेश्चन के 360 डिग्री तक हम जाएंगे दोस्तों, सभी कुछ क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करेंगे। और मैंने क्या इस टेस्ट में गलती किया है, मतलब क्या मेरी गलती हुई है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको आते भी होते हैं फिर भी आप उसको नहीं कर पाते हैं, तो सारे चीज़ यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा। अगर आपको ये पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और बहुत इससे ज़्यादा मैं आपसे कुछ नहीं कहूँगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस, इसमें ओवरऑल मेरा कैसा इस परफॉर्म गया है इस पूरे क्वेश्चन में। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि अभी तक इसको जो अटेम्प्ट करने वाले लोग हैं वो अट्ठाईस सौ पचासी लोग हैं और इन अट्ठाईस सौ पचासी लोगों में अगर मेरी रैंक की बात करें तो एक सौ तिरपन रैंक है, ठीक है। हम नहीं कह रहे हैं कि मेरा रैंक अच्छा है दोस्तों, हमें इससे अच्छा बेटर करना है, है ना, और करना भी चाहिए, आपको भी इससे बेटर करना चाहिए, ठीक है। इसमें जो मेरे रॉन्ग क्वेश्चन हुए हैं दोस्तों, वो ग्यारह क्वेश्चन क्या हो गए हैं, रॉन्ग हो गए हैं, ठीक है।
चूँकि इसमें जो मैथ वाला पोर्शन है दोस्तों वो काफ़ी टफ था मेरे हिसाब से, बाकी आपके हिसाब से पता नहीं, तो मेरे हिसाब से काफ़ी टफ था। इसमें ज़्यादा क्वेश्चन मैंने ज़्यादा टाइम ले लिया है, ठीक है, इस वजह से कहीं ना कहीं मुझे अन्य क्वेश्चन पे उतना टाइम नहीं मिल पाया है। यही वजह है कि मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा मतलब जल्दी जल्दी में इस टेस्ट को किया, ठीक है। अगर बात करें इसमें देखिए तो अगर रैंक की बात, कट ऑफ बात करें तो मैं ओबीसी से आता हूँ और मेरा कट ऑफ क्या है, चौवन से छप्पन कट ऑफ है। और मैंने इसमें जो अंक लिए हैं दोस्तों सत्तर पॉइंट टू फाइव इतना मैंने अंक लिया है। बाकी मैंने चौरासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और यानी सोलह क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट नहीं किए हैं। अगर इसका ओवरऑल एवरेज देखा जाए दोस्तों तो उनचास पॉइंट टू जीरो है, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ अंक इसमें जो देखा जा रहा है दोस्तों वह है सौ अंक है, यानी ऐसे कोई बहुत सारे विद्यार्थी हैं जिन्होंने सौ अंक प्राप्त किए हैं, ठीक है। चलिए अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और फिर हम करते हैं, देखते हैं। दोस्तों मैथ का क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट नहीं कर सकते मैथ का क्वेश्चन दोस्तों हम यहाँ पर डिस्कस नहीं कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि मैथ के क्वेश्चन में दोस्तों स्क्रीन पे हम अच्छी तरह से उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे और इस वजह से देखिए मैथ के मैंने जितने भी क्वेश्चन किए हैं दोस्तों सारे मैथ के क्वेश्चन हैं और मैंने इसमें मैथ के 25 क्वेश्चन हैं। इस 25 क्वेश्चन में दोस्तों मैंने बाकी सभी क्वेश्चन सही किए हैं, सिर्फ यहाँ पर आप देखें तो मैंने एक क्वेश्चन छोड़ दिया है। और छोड़ा क्यों है, क्योंकि मैंने ऑप्शन पे ध्यान नहीं दिया, ठीक है। मैंने सोचा, देखिए यहाँ पर अगर इस क्वेश्चन को आप देखें तो इसमें क्या है दोस्तों, इस क्वेश्चन में आपको दिया क्या गया है कि आ, आपका कहा जा रहा है कि इसमें दो ग्राफ दिए थे आरडी और मर्सिडीज के लिए, ठीक है। इसमें क्या था दोस्तों कि आरडी और मर्सिडीज के जो विक्रय मूल्य हैं उनके अनुपात दे दिए गए थे, ठीक है। और आपसे कहा गया कि आरडी द्वारा जो अर्जित लाभ है वो छाछठ से दो बटे तीन परसेंट है। तो आपसे पूछा गया है कि इनके जो आ, लागत मूल्य हैं उनमें अनुपात पूछा गया है। तो ये जो था दोस्तों ये पॉसिबल नहीं था, यानी इसको हम निर्धारित नहीं कर पाते, तो मैंने इसमें इसको ध्यान नहीं दिया, इस वजह से मैंने इसको करने का प्रयत्न किया और मतलब समझ में नहीं आया कि मतलब हमको लगा कि इस क्वेश्चन को कर भी सकते हैं, ठीक है। और पहली बात तो ऑप्शन पे मैंने ध्यान नहीं दिया, नहीं तो इसको हम टिक कर देते, ठीक है। तो मैथ में मेरा ओवरऑल जो 25 क्वेश्चन है मैंने चौबीस चौबीस क्वेश्चन इसमें क्या किए हैं, राइट किए हैं। बाकी अगर देखें दोस्तों तो जो जीके जीएस या करंट अफेयर से क्वेश्चन, देखिए इसमें सबसे अधिक अगर रोल की बात करें दोस्तों तो सबसे अच्छा जो रोल है, सबसे ज़्यादा रोल है वो है करंट अफेयर का, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन शुरू होता है दोस्तों, ये आपका कह सकते हैं ये आपका साइंस का क्वेश्चन है। इसमें अगर देखें आप तो क्या कहा जा रहा है, इसमें कहा जा रहा है पर एक पारिस्थितिक तंत्र के तीन प्रमुख जीवित घटक हैं। दोस्तों देखिए समझिए बात को, पारिस्थितिक तंत्र जो है दोस्तों, ठीक है, जैसे इसमें सभी जो जीवित मतलब जंतु हैं, ठीक है, सभी जन जीव जंतु जो हैं, ठीक है, ये सभी कहीं ना कहीं एक दूसरे के क्या है, पूरक है, ठीक है, यानी ये आपस में कहीं ना कहीं एक अंतःक्रिया द्वारा क्या हुआ है, जुड़े हुए हैं। जैसे उत्पादक, तो जो पेड़ पौधे हैं दोस्तों एक तरह से क्या है, उत्पादक है। उपभोक्ता, ठीक है, हम जो हैं एक तरह से उपभोक्ता है दोस्तों, ठीक है, उनसे जो उत्पादित किए गए चीज़ों को हम आम, क्या करते हैं, उपभोग करते हैं। और फिर जो अपशिष्ट पदार्थ बचते हैं दोस्तों उसका क्या अपघटक, मतलब उसका अपघटन होना होता है। जैसे समझिए अगर कोई आ, आ, क्या होता है, जानवर है वो मर जाता है तो उसके शरीर का क्या होता है, अपघटन होता है दोस्तों। तो उसमें जो भाग लेने वाले क्या है, जीवित जंतु हैं, यानी कि जो आ, कीड़े हैं, ठीक है दोस्तों, जो मतलब छोटे-छोटे जीव हैं जो उनको खा करके अपना भोजन बना करके उसको क्या करते हैं, अपघटन करते हैं। तो इस तरह से जो पर्यावरण है दोस्तों, ठीक है, उसमें एक अन, मतलब अनुकूलन बना रहता है, ठीक है, यानी पर्यावरण में एक तरह से संतुलन बनना होता है। तो संत इनमें क्या होते हैं, ये सभी चीज़ों की होना क्या है, आवश्यक है। अगर समझिए अगर कोई चीज़ है वो मर गया है और फिर वह अपघटित नहीं हो रहा है दोस्तों, वैसे का वैसे ही है, तो इस तरह से क्या जो आपका पृथ्वी है उस पर कोई भी ज़मीन खाली नहीं रख पाएगा, ठीक है। इसलिए जो जिन चीज़ों की हमें आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है, वह उनका धीरे धीरे क्या होता है, वह नष्ट होने लगता है। तो इसमें सबसे ज़्यादा रोल जो है इन्हीं छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों का ही है। तो यानी सबसे पहले इसमें देखिए तो इसको जो तीन प्रमुख घटक है, उत्पादक जैसे पेड़ पौधे हो गए, उपभोक्ता जैसे जानवर मनुष्य हो गए, अपघटक जैसे छोटे छोटे कीड़े मकोड़े हो गए, तो ये क्या हो गए, अपघटक हो गए, ठीक है। तो उनका देखिए जिसमें कोई भी चीज़ होता है वो क्या होता है, नष्ट हो जाता है, ठीक है, चाहे कोई भी चीज़ हो, तो नष्ट होने में इनका बहुत ज़्यादा क्या है, रोल है, ठीक है। चलिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि वन अनुसंधान जो संस्थान है दोस्तों वो कहाँ पर है। तो अगर बात करें दोस्तों वन अनुसंधान संस्थान की, तो यह है देहरादून में। कहाँ पर है, देहरादून। बात करें अगर आलू जो अनुसंधान केंद्र है दोस्तों वह शिमला में है। कहाँ पर है, शिमला में। चावल जो राष्ट्रीय चावल अनुसंधान जो केंद्र है दोस्तों वह कहाँ पर है, कटक में है। कहाँ पर है, कटक में, ठीक है। और जो चावल अनुसंधान केंद्र है वह हैदराबाद में भी है, ठीक है। और जो अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र है दोस्तों, ठीक है, यह आपका जो है, ये है आपका दोस्तों, तो ये मनीला में है दोस्तों, जो फिलीपींस की राजधानी है, ठीक है, याद रखिएगा। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र दोस्तों ये कहाँ पर है आपका, आ, कटक में है। कहाँ पर है, कटक में, ठीक है। तो इसे आप याद रख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अच्छा, कुछ और भी अनुसंधान संस्थान है दोस्तों, जैसे ये आपका राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर है, नागपुर में। कपास अनुसंधान कहाँ पर है दोस्तों आपका, ये है आ, क्या बोलते हैं, आ, ये भी नागपुर में है, ठीक है। राष्ट्रीय शर्करा अनुसंधान संस्थान ये भी कहाँ पर है? शर्करा और दलहन ये दोनों कहाँ पर है? कानपुर पे है, ठीक है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान दोस्तों यह कहाँ पर है? यह आपका नई दिल्ली में है, ठीक है। तो ये बहुत ये राष्ट्रीय डेयरी जो अनुसंधान अनुसंधान संस्थान है, ठीक है, यह करनाल हरियाणा में है। केंद्रीय औषधि जो है दोस्तों यह आपका लखनऊ में है, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण अनुसंधान संस्थान है दोस्तों जिन्हें आपको याद रखना होगा, कभी भी कोई एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए, भारत में पहली हरित क्रांति के दौरान, ठीक है, खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए किस तकनीक का प्रयोग किया गया दोस्तों? तो इसमें जो है दोस्तों अधिक उपज देने वाले मतलब हाइब्रिड जो बीजें थी दोस्तों उनका उपयोग किया गया। रासायनिक उर्वरक मतलब कीटनाशक हो चाहे रासायनिक उर्वरक हो उनका प्रयोग इसमें किया गया। आधुनिक तकनीकी जो मशीनरी है दोस्तों ज़्यादातर मशीनरी का इस्तेमाल किया गया, ठीक है। तो यह मतलब पहले चरण में दोस्तों, ठीक है, यह सारे चीज़ों का उपयोग किया गया जो जो हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद हुआ, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों हरित क्रांति के जनक जो है दोस्तों, ठीक है, अगर पूरे विश्व की बात करें तो ये है नॉर्मल, ठीक है दोस्तों, इनका नाम दोस्तों बोरेना आ, क्या बोलते हैं, हाँ, इनका जो नाम है नॉर्मन बोरलाग है दोस्तों, क्या है। और भारत में अगर बात करें दोस्तों तो ये भारत में, ये तो विश्व में है, नॉर्मन जो बोरलाग हैं कहाँ पर है, विश्व में जो हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं, ठीक है। अगर भारत में बात करें दोस्तों तो 1965 में दोस्तों स्वामी नाथन द्वारा आ, स्टार्ट किया गया था हरित, मतलब शुरुआत की गई थी हरित क्रांति की, ठीक है। तो इस चीज़ें आपको याद रखना होगा, ठीक है। विश्व बैंक का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर है? तो देखिए दोस्तों जो विश्व बैंक का मुख्यालय है दोस्तों यह कहाँ है? आ, दो बैंक है दोस्तों, विश्व बैंक और आईएमएफ, ठीक है, आई अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, तो विश्व बैंक और आईएमएफ दोनों का जो स्थापना दोस्तों यह हुआ था 1944 में। कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ चौवालीस में, हाँ, इनका क्या हुआ था, गठन हुआ था, ठीक है। यानी ऐसे कहें कि जो इन दोनों को विश्व बैंक और आईएमएफ दोनों को हम क्या कहते हैं, आ, आपका ये, दोनों को हम कहते हैं जुड़वा बहन कहते हैं, ठीक है। विश्व बैंक और यानी वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों क्या कहलाते हैं, जुड़वा बैंक। अगर बात करें विश्व बैंक में तो इसमें एक सौ छियासी देश हैं और इसके जो आ, क्या है राष्ट्र, मतलब ऐसे कहें कि अध्यक्ष है दोस्तों वह है डेविस मालपास, ठीक, कौन है, डेविस मालपास, ठीक है। अगर बात करें विश्व बैंक के जो आ, अगर बात करें संस्थापक थे दोस्तों वह है जॉन मेनार्ड और किन्स हैरी, ठीक है, ये क्या है, विश्व बैंक के संस्थापक थे, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको याद रखने होंगे, ठीक है।
और आईएमएफ के जो अध्यक्ष की बात करें दोस्तों तो वह है क्रिस्टीना जॉर्जिवा, ठीक है। कौन? क्रिस्टलिना जॉर्जिवा, ये आईएमएफ की क्या है, अध्यक्ष है दोस्तों, ठीक है। इनकी आईएम का स्थापना भी क्या 1944 में, इसका भी मुख्यालय कहाँ, वाशिंगटन डीसी में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने होंगे, ठीक है। यहाँ पर कुछ और दोस्तों, यहाँ पर क्या है, संगठन है दोस्तों, ठीक है, इनके जो अध्यक्ष हैं, ठीक है। और यहाँ पर कुछ और महत्वपूर्ण संगठन है दोस्तों, जैसे अगर बात करें इनका मुख्यालय अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय दोस्तों, तो यह जिनेवा में है, जो स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय दोस्तों, ये भी दोस्तों ये रोम इटली में है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक यानी इसको आप बोलते हैं यूनेस्को, यूनेस्को का मुख्यालय भी कहाँ पर है, पेरिस में है। कहाँ पर है, पेरिस में। विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसका मुख्यालय भी कहाँ पर, जिनेवा में। आईएमएफ अभी हमने बताया विश्व बैंक का मतलब जो ये समूह है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ, ठीक है, इसका भी मुख्यालय कहाँ पर है, वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी यूनिसेफ, ठीक है, तो इसका जो मुख्यालय है दोस्तों ये भी न्यूयॉर्क में, कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष, इसका मुख्यालय भी कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र की महिला, ठीक है, ये भी न्यूयॉर्क में है। विश्व पर्यटन यानी डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय भी कहाँ, मैड्रिड स्पेन में है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर है, स्विट्जरलैंड में। कहाँ पर है, स्विट्जरलैंड में। और संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन, इसका मुख्यालय कहाँ पर है, वियना ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय परमाणु एजेंसी, इसका मुख्यालय कहाँ पर है, आ, इसका मुख्यालय भी दोस्तों वियना में ही है, ठीक है। और ओपेक यानी पेट्रोलियम निर्यातक देश का संगठन का, इसका मुख्यालय भी कहाँ पर है, इसका मुख्यालय दोस्तों ये भी वियना ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। और नाटो का मुख्यालय भी है ब्रुसेल्स में, कहाँ पर है, ब्रुसेल्स जो बेल्जियम में है, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्या थे, संगठन थे जिनका मुख्यालय आपको याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सुरकोटदा का पुरातात्विक स्थल किस राज्य में है दोस्तों? तो सुरकोटदा का जो पुरातात्विक स्थल है दोस्तों यह गुजरात में पाया जाता है। कहाँ पर? गुजरात में, ठीक है। कहाँ पर यह है? ये गुजरात में है, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों सुरकोटदा का, तो ये हड़प्पा संबंधित क्या है, स्थल है, ठीक है। हड़प्पा जो है दोस्तों आ, इसको आप सिंधु घाट सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। और इसमें जो है आ, जो मोहनजोदाड़ो है दोस्तों, ये सबसे बड़ा भारत में जो है सबसे बड़ा स्थल है मोहनजोदा सॉरी ये जो हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे बड़ा स्थल है दोस्तों वह है मोहनजोदाड़ो। कौन है? मोहनजोदाड़ो, ठीक है। और अगर बात करें भारत में सबसे बड़ा जो स्थल है दोस्तों वह है राखीगढ़ी। कौन है? राखीगढ़ी, ये भारत में सबसे बड़ा स्थल है, ठीक है। तो हड़प्पा की खोज किसने किया था दोस्तों? हड़प्पा का जो खोज था दोस्तों वह है राखल दास सॉरी दयाराम साहनी ने। किसने किया था? दयाराम साहनी ने किया था 1921 में, ठीक है। और मोहनजोदाड़ो की जो खोज किया था दोस्तों उसने किया था मोहनजोदाड़ो का एक किया था राखल दास बनर्जी ने। किसने किया था? राखल दास बनर्जी। तो ये सारे चीज़ें आपको याद रखने होंगे, ठीक है। चलिए, लेकिन में से कौन सा भारतीय राज्य म्यांमार के साथ सीमा साझा नहीं करता? तो इसमें त्रिपुरा जो है दोस्तों वह म्यांमार के साथ साझा नहीं करता, ठीक है। कुछ महत्वपूर्ण राज्य हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। जैसे अगर बात करें दोस्तों पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान की बात करें तो दोस्तों जम्मू कश्मीर हो गया, गुजरात हो गया और पंजाब हो गया, राजस्थान हो गया, ठीक है, और लद्दाख हो गया। ये दोस्तों पाकिस्तान के साथ सीमा साझा करते हैं, ठीक है। अगर बात करें चीन का तो चीन में दोस्तों लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। कौन? लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम, ठीक है, और अरुणाचल प्रदेश। मतलब ये सारे चीज जो हैं यह चीन से सीमा बनाते हैं। नेपाल से अगर देखें तो बिहार हो गया, उत्तर उत्तराखंड हो गया, यूपी हो गया यानी उत्तर प्रदेश, सिक्किम हो गया और पश्चिम बंगाल हो गया, ठीक है। अगर बात करें बांग्लादेश का तो अगर देखिए सबसे अधिक जो सीमा लगाता है ना दोस्तों वह बांग्लादेश से लगाता है भारत, ठीक है। और इसमें जो है बांग्लादेश में पश्चिम बंगाल हो गया, मिजोरम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, ठीक है। इसी तरह भूटान से, तो भूटान जो है दोस्तों पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम, ये भूटान से सीमा लगता है, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम, ठीक है। अगर दोस्तों बात करें अफगानिस्तान से तो ये लद्दाख जो है दोस्तों ये अफगानिस्तान से भारत का सीमा लगाता है, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों देखिए यहाँ से अफगानिस्तान वर्तमान में जो है दोस्तों, वर्तमान में जो अफगानिस्तान है वो भारत से सीम, आ, सीमा नहीं लगाता है, क्योंकि ये वाला जो पार्ट है दोस्तों यह इस समय किसके, पाकिस्तान के कब्जे में है। और यहीं पर लद्दाख क्या करता है, लद्दाख जो है दोस्तों अफगानिस्तान सॉरी अफगानिस्तान से सीमा साझा करता है, ठीक है। तो वर्तमान में, वर्तमान स्थिति में नहीं करता है, लेकिन कुछ टाइम बाद जब दोस्तों हम फिर पाकिस्तान से वह अपना वापस ले लेंगे तो हम कह सकते हैं कि ये साझा करता है, ठीक है। चलिए, सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के आठवें अध्यक्ष, ठीक है, किसे नियुक्त किया गया दोस्तों? तो यह अमित सॉरी नरेंद्र मोदी को नियुक्त किया गया, यानी खुद प्रधानमंत्री को नियुक्त किया गया है। यह दूसरे ऐसे प्रधानमंत्री हुए हैं दोस्तों जिसे किसी मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष बनाया गया है। इससे पहले दोस्तों मोरारजी देसाई को बनाया गया था मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष, ठीक है। तो याद रखिएगा सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के जो आठवें अध्यक्ष हैं वह नरेंद्र मोदी जी हैं। लेकिन वैसे किस राज्य में पंचायती राज प्रणाली की पहली बार पेश किया गया? दोस्तों जो पंचायती राज प्रणाली है दोस्तों, ठीक है, इसमें क्या आते हैं, ग्राम आता है, ब्लॉक और जिला, ठीक है, ये आते हैं पंचायती राज प्रणाली में, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यह राजस्थान में स्टार्ट किया गया था त्रिस्तरीय पंचायती राज, ठीक है, राजस्थान में स्टार्ट किया गया था। और राजस्थान के भी नागौर से, कहाँ से, नागौर जिला से इसका आरंभ किया गया था, ठीक है। पंचायती राज की अगर बात करें दोस्तों, ठीक है, तो ये संविधान में ग्यारहवां संविधान, ग्यारहवीं अनुसूची से संबंधित है दोस्तों, और इसमें ये अनुच्छेद 40 से संबंधित है, ठीक है। अनुच्छेद कितने, 40 से। देखिए किस सूची से है, आ, तो यह ग्यारहवीं सूची से है दोस्तों, ठीक है, अनुसूची से। और कौन सा अनुच्छेद है, 40 अनुच्छेद, मतलब अनुच्छेद है, ठीक है। और अगर बात करें दोस्तों कि कौन सा संविधान संशोधन था, तो यह तिहत्तरवां संविधान संशोधन था। कौन था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन। अगर हाँ, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से क्या हुआ था, ये राजस्थान में, राजस्थान के नागौर जिले से इस लागू किया गया था, ठीक है। और इस, इसको लागू किसने किया था, जवाहरलाल नेहरू ने इसको लागू किया था। और जो ये आया कब था, तो यह तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था दोस्तों, उससे आया था और ये ग्यारहवीं अनुसूची बनता है, ठीक है। बात करें, आपको पता है संविधान में टोटल कितने अनुसूची हैं, बारह अनुसूची हैं, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों पहली अनुसूची की, तो पहली अनुसूची में है राज्य और केंद्र, ठीक है। दूसरी अनुसूची में मतलब राज्य और केंद्र चलाने के लिए जो भी विशिष्ट पदाधिकारी होंगे उनके वेतन के बारे में बात कहा गया है। तीसरी अनुसूची में शपथ की बात कही गई है, क्या शपथ की बात कही गई है तीसरी अनुसूची में, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों चौथी अनुसूची में क्या कहा गया है, तो यह राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में सीटों की बंटवारा से संबंधित है, ठीक है। पांचवी अनुसूची जो है एस टी और एस सी से है, ठीक है। और जो सातवीं अनु छठवीं अनुसूची है यह मिजोरम, मेघालय, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड है ना। तो कुछ राज्य हैं जिनसे के जिनको विशिष्ट दर्जा दिया गया है, उससे संबंधित है, ठीक है। सातवीं अनुसूची जो है दोस्तों यह सूचियों से, यानी समवर्ती, तीन तरह की सूची होती है, समवर्ती सूची, राज्य सूची और संघ सूची, तो इससे संबंधित है। आठवीं अनुसूची में भाषाएं हैं, ठीक है दोस्तों, क्या है, भाषा। और अगर बात करें नौवीं अनुसूची में तो यह भूमि सुधार है, ठीक है। दसवीं अनुसूची में दल बदल। ग्यारहवां जो है दोस्तों पंचायती, पंचायत से है, ठीक है। बारहवां जो है दोस्तों नगर पंचायत से है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने होंगे, ठीक है। चलिए, अकादमी के उनतीसवें वर्ष के इतिहास में यानी सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का जो आस मतलब ऑस्कर जीतने वाला है, ऑस्कर अवार्ड जीतने वाला है, दूसरी महिला कौन बन गई? तो देखिए दोस्तों ये जो क्लो झाओ है ना, यह है निर्देशक के रूप में दूसरी महिला बनी है जिनको ऑस्कर अवार्ड दिया गया है, ठीक है। ये निर्देशक के रूप में दूसरी महिला बनी है जिसको ऑस्कर अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो ये आपका तिरानवां ऑस्कर अवार्ड था दोस्तों। इससे पहले जो है दोस्तों अगर बात करें दोस्तों तिरानवे ऑस्कर अवार्ड में दोस्तों जो सर्वश्रेष्ठ फिल्म है दोस्तों वह है नोमेड लैंड। कौन है? नोमेड लैंड सर्वश्रेष्ठ फिल्म है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें दोस्तों तो ये एंथनी हॉपकिंस है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करें दोस्तों तो फ्रांसिस और मैक रो मैकडोरमैंड हैं, ठीक है। और सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म की बात करें तो ये है सोल, ठीक है। तो ये आपका 2021 का ऑस्कर अवार्ड है दोस्तों, जो आपका कौन सा है, तिरानवां ऑस्कर अवार्ड है, ठीक है। तो इसमें पूछ सकता है कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो पुरस्कार किसने जीता, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने होंगे। भारतीय संविधान ने आ, कितनी भाषाओं की मान्यता दी है, ठीक है दोस्तों। तो आपको पता है भारतीय संविधान में वर्तमान समय में 22 भाषाएं हैं जिनको मान्यता दिया गया है, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों मूल संविधान में, तो जो मूल संविधान में चूँकि जो ये भाषाएं जो हैं आठवीं अनुसूची से संबंधित हैं, तो मूल संविधान में सिर्फ कितनी भाषाएं थी, सिर्फ चौदह भाषाएं थी, ठीक है। बाद में दोस्तों इसमें आठ भाषाएं और जोड़ी गई और इस समय जो है टोटल कितनी आ, हो गई हैं भाषाएं, टोटल हो गई हैं आपके बाईस भाषाएं हो गई हैं, ठीक है। अगर बात करें तो इसमें जो सिंधी भाषा भाषा था, कौन सा भाषा, सिंधी, तो सिंधी भाषा को दोस्तों आ, आ, आपके इक्कीसवें संविधान संशोधन यानी उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा जोड़ा गया था, ठीक है। और बात करें दोस्तों नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, ये तीन जो भाषा है दोस्तों, इनको दोस्तों इकहत्तरवें संविधान संशोधन, ठीक है, इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, ठीक है। किस, इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा जोड़ा गया है, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों आपकी तीन चार और भाषाएँ हैं, बोडो, डोगरी, सांथली और मैथिली, ठीक है। ये जो बोडो, डोगरी, सांथली और मैथिली, ये जो चार भाषाएँ हैं दोस्तों, इसको 2003 में, ठीक है, 2003 में दोस्तों जोड़ा गया है। और ये जो आपका संविधान संशोधन था, ठीक है, 2003 में इनको जोड़ा गया है। और ये जो मतलब संविधान संशोधन था वह है बानवां संविधान संशोधन था। कौन था? बानवां संविधान संशोधन द्वारा इसको जोड़ा गया था, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको याद होने चाहिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर अर्जुन लाल और अरविंद सिंह ने टोक्यो खेलों के लिए अर्हता प्राप्त कर ली है, ये किस खेल से संबंधित है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों अगर बात करें टोक्यो, ये रोइंग यानी रोइंग का मतलब है दोस्तों यह आ, नाव, रोइंग का मतलब है दोस्तों, ठीक है, यह नौका चालन से ही है, ठीक है, किससे है, नौका चालन से है, ठीक है। कुछ आपको पता दोस्तों, ये आज का न्यूज़ है दोस्तों, जो आपके मीराबाई चानू है दोस्तों, यह इनका संबंध क्या है, भारोत्तोलन से है। और इन्होंने आज आ, स्वर्ण पदक सॉरी कांस्य पदक जीता है दोस्तों, ठीक है। कौन सा पदक, यानी पहला जो अगर बात करें टोक्यो ओलंपिक में पहला पदक किसने जीता है, तो वह जीता है मीराबाई चानू ने जीता है, ठीक है। तो इसे भी आप याद रखिए। कुछ ऐसे महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं दोस्तों जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक में भाग लिया है। हम आपको इनके नाम बताते हैं दोस्तों, क्योंकि भविष्य में इनसे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो टोक्यो ओलंपिक में जो जाने वाले खिलाड़ी हैं दोस्तों वो आपके हो जाएंगे, आ, एक सेकेंड, अब ये आपके हैं प्रणीत नायक दोस्तों। तो यह एकमात्र जिम्नास्ट हैं दोस्तों। कौन? प्रणीत नायक। नेत्रा कुमनन दोस्तों जो है यह नाविका हैं। अगर बात करें विनेश फोगाट के, तो इनको आप लोग जानते ही हैं, ये पहलवान हैं। साजन प्रकाश और माना पटेल ये दोनों क्या है, तैराकी से संबंधित हैं, ठीक है। दीपिका कुमार तीरंदाज से हैं, भवानी देवी तलवारबाज से हैं, फवाद मिर्जा यह घुड़सवारी से हैं दोस्तों, और एम बी एम बी जबीर यह 400 मीटर की दौड़ से संबंधित हैं। एम सी मैरी कॉम को आप जानते ही हैं, ये बॉक्सिंग से हैं। मनप्रीत सिंह यह हॉकी से हैं, हॉकी के कैप्टन है दोस्तों। बजरंग पुनिया यह पहलवान है दोस्तों, और मरियप्पन थंगावेलु जो है दोस्तों यह एक पैरा एथलीट है दोस्तों, ठीक है। क्या है? Para athlete. अगर बात करें दोस्तों टोक्यो ओलंपिक की, तो जो टोक्यो ओलंपिक है यह बत्तीसवें नंबर का टोक्यो ओलंपिक है, ठीक है, जो दो मतलब 2021 में जापान में हो रहा है दोस्तों, ठीक है, जापान के टोक्यो में। यह तेईस जुलाई से दोस्तों, तेईस जुलाई से आठ अगस्त तक चलने वाला है, ठीक है। कौन सा? आठ अगस्त तक चलने वाला है दोस्तों। जो टोक्यो ओलंपिक के आरंभ में दोस्तों भारतीय जो ध्वज वाहक होंगे दोस्तों, ठीक है, वह मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह थे, ठीक है। कौन थे? मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। और जो समापन में है दोस्तों तो यह बजरंग पुनिया है। कौन है? बजरंग पुनिया। और पैरा एथलीट की बात करें दोस्तों तो उसमें जो ध्वजवाहक है दोस्तों वह है मरियप्पन थंगावेलु, ठीक है। कौन है? मरियप्पन थंगावेलु, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें हैं दोस्तों आपको जो याद रखने होंगे, ठीक है। आपको अगर बता दें दोस्तों तो जो ओलंपिक कमेटी है दोस्तों यह स्वर्ण पदक के लिए पचहत्तर लाख देगी, सिल्वर पदक के लिए चालीस लाख देगी, और आपके जो कांस्य पदक है दोस्तों इसके लिए पच्चीस लाख दे देगी, ठीक है। क्या देगी? पच्चीस लाख देगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने होंगे। और अगर एक चीज़ और क्वेश्चन बनता है तो इस जो भारत के सद, भारत की तरफ से कितने सदस्य गए हैं इसमें टोक्यो ओलंपिक में, तो 228 सदस्य जो हैं यह भारत की तरफ से गए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उम्मीद है आपको याद रहेंगे, ठीक है।
आगे चलते हैं दोस्तों, किस पवन को डॉक्टर विंड कहते हैं दोस्तों? तो जो आपके जो हारमैटन पवन है दोस्तों, इसको डॉक्टर विंड कहते हैं, ठीक है। द वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा प्रकाशित किया जाता है दोस्तों? जो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स है दोस्तों, वह चैरिटीज एंड फाउंडेशन द्वारा प्रकाशित किया जाता है, ठीक है, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स। तो ये सारे यहाँ पर कुछ और भी इंडेक्स हैं दोस्तों, ठीक है, जो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले। बात करें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से, तो यह जारी करता है विश्व बैंक। कौन जारी करता है? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस यह जारी करता है दोस्तों विश्व बैंक करता है, ठीक है। और इसमें दोस्तों जो भारत का रैंक है तिरसठ है, और वो भी कितने देशों में दोस्तों? 190 देशों में। कितने देशों में? 190 देशों में। और बात करें अगर 2019 में भारत का रैंक था क्या था, तो 2019 में भारत का जो रैंक था दोस्तों वह 77 था। कौन था? 77 था, ठीक है। टॉप पे कौन है? तो टॉप पे दोस्तों न्यूजीलैंड है। कौन है? न्यूजीलैंड, ठीक है। टॉप पर कौन है? यह न्यूजीलैंड है। उसके बाद अगर लास्ट की बात करें तो लास्ट में जो है सोमालिया है। कौन है? सोमालिया। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने होंगे। तो विश्व बैंक यानी अगर आपसे पूछा question ease of doing business कौन जारी करता है, तो ये विश्व बैंक जारी करता है, ठीक है। अगर हम बात करें इसके कितने आधार हैं, तो इसके दस हजार आधार हैं। कितने हैं? दस आधार, ठीक है। दूसरा क्या है, ग्लोबल आपका ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो है दोस्तों यह कौन जारी करता है, तो डब्ल्यू I P O जारी करता है, यानी बीपो जारी करता है, ठीक है। अगर इसमें बात करें तो इसमें भारत का जो रैंक है दोस्तों ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में यह अड़तालीस रैंक है दोस्तों। अगर पिछली बार करें तो पिछली बार जो इसका रैंक था वो था बावन रैंक था, ठीक है। और अगर टॉप की बात करें तो टॉप पे कौन है? स्विट्जरलैंड है। कौन है? स्विट्जरलैंड, ठीक है। लास्ट पे कौन है? तो लास्ट पे यमन है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको याद रखने होंगे, ठीक है। उसके बाद एक और इंडेक्स है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक यानी मानव विकास इंडेक्स। तो यह जारी कर कौन करता है? यू एन डी पी करता है, ठीक है, यू एन डी पी करता है। और इसमें जो भारत का रैंक है दोस्तों वह है 131। क्या है? 131। पिछले साल क्या था? 129 था। इसमें जो फर्स्ट पे है दोस्तों वह है नॉर्वे है, और लास्ट पे कौन है? नाइजर है। कौन है? नाइजर। तो ये कुछ महत्वपूर्ण इंडेक्स थे दोस्तों जिसे आपको याद रखना होगा। भारत में भारी औद्योगिकरण की शुरुआत हुई थी दोस्तों। जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना है दोस्तों, इसमें भारी औद्योगिकरण की शुरुआत हुई थी दोस्तों। इसी समय यानी दूसरे पंचवर्षीय योजना में ही दोस्तों, ठीक है, आ, कुछ महत्वपूर्ण इस्पात कारखानों की स्थापना की गई थी। जैसे अगर बात करें दोस्तों, कुछ महत्वपूर्ण इस्पात कारखाने जो हैं वह हैं दोस्तों भिलाई, दुर्गापुर और आपका दोस्तों भिलाई हो गया, दुर्गापुर हो गया, और एक हो गया दोस्तों बोकारो, राउरकेला, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना में जो आपसे पूछा है कि दूसरी पंचवर्षीय योजना में कौन कौन से इस्पात कारखाने स्थापित किए गए थे, तो यह स्थापित करने वाले जो कारखाने हैं दोस्तों यह है भिलाई, ठीक है। भिलाई किसके सहायता से दोस्तों? यह रूस की सहायता से, ठीक है। भिलाई जो है रूस की सहायता से स्थापित किया गया था, यानी पूर्व सोवियत संघ के सहायता से स्थापित किया गया था। जो बोकारो है ये भी रूस की सहायता से किया गया था, लेकिन यह तीसरी पंचवर्षीय योजना में किया गया था। बाकी जो भिलाई है, राउरकेला है दो, दोस्तों, वह जर्मनी की सहायता से स्थापित किया गया था, ठीक है। राउरकेला किसके साथ है? जर्मनी की सहायता से। और आपका दोस्तों एक दुर्गापुर है दोस्तों। अच्छा, राउरकेला कहाँ पर है दोस्तों? उड़ीसा में है, ठीक है दोस्तों। राउरकेला कहाँ पर है? उड़ीसा में। दुर्गापुर जो है दोस्तों यह जो पश्चिम बंगाल में है और यह है ब्रिटेन के सहायता से आ, क्या किया गया था इसको आ, स्टार्ट किया गया था। तो ये सारी चीज़ें जो है दोस्तों इसको याद रखिएगा। जो दूसरी पंचवर्षीय योजना है दोस्तों, ठीक है, यह महा यह छप उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ के बीच चली थी और यह महालनोबिस मॉडल पे आधारित है दोस्तों। किस पे आधारित है? महालनोबिस मॉडल पे। यह भारतीय सांख्यविद थे। कौन थे? आ, यह भारतीय भारतीय सांख्यविद थे दोस्तों महालनोबिस, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों इन जो भी सारे इस्पात कारखाने दोस्तों इनको नियंत्रित कौन करता है दोस्तों? चलिए आगे चलते हैं इसमें। भारत में स्थापित पहला बैंक दोस्तों, जो पहला भारत में स्थापित पहला बैंक है दोस्तों यह तो कौन था? बैंक ऑफ हिंदुस्तान था। कौन था? बैंक ऑफ हिंदुस्तान, ठीक है। इसकी जो स्थापना हुई थी दोस्तों आ, यह हुआ था 1770 में। कहाँ हुआ था? 1770 में इसकी क्या हुई थी? स्थापना हुई थी, ठीक है। देखिए बैंक से कुछ बनल जो क्वेश्चन दोस्तों यह है, जैसे अगर बात करें दोस्तों आरबीआई की, ठीक है, तो आरबीआई की जो स्थापना हुई थी दोस्तों 1935 में हुई थी। किसमें हुई थी? 1935 में हुई थी। और इसमें जो है दोस्तों आरबीआई का जो स्थापना है यंग हिल्टन कमीशन के सिफारिश पे किया गया था। किसके पे? यंग हिल्टन कमीशन के। जो आरबीआई है दोस्तों इसे बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। क्या कहता है? बैंकों का बैंक। मुद्रा जो स्फीति को नियंत्रित करने का काम भी कौन करता है? आरबीआई करता है। बैंकों को लोन देने का काम भी कौन करता है? आरबीआई करता है। रिवर्स रेपो रेट है ना और रेपो रेट ये दोनों आरबीआई ही तय करता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आरबीआई से। अच्छा, आरबीआई का जो दोस्तों अगर बात करें इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ था दोस्तों? तो उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था। आरबीआई के जो गवर्नर जनरल है दोस्तों वह है शशिकांत दास। कौन है? शशिकांत दास आरबीआई के वर्तमान गवर्नर जनरल हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको याद रखने होंगे, ठीक है।
अब बात करते हैं दोस्तों एस बी आई का, है ना, एस बी आई। तो दोस्तों एस बी आई की अगर बात करें स्थापना, तो इस वैसे में तो देखिए सबसे पहले क्या हुआ था दोस्तों, जो चेन्नई बैंक था, कोलकाता बैंक और दोस्तों जो मद्रास बैंक था, इन तीनों को मिला करके 1921 में बना दिया गया इंपीरियल बैंक। कौन बनाया गया था? Imperial bank. और फिर इस इंपीरियल बैंक को 1955 में जाकर के कर दिया गया था एसबीआई। क्या कर दिया गया था? एसबीआई। तो अगर आपसे पूछा कि एसबीआई का गठन कब हुआ था, तो 1955 में किया गया था, ठीक है। इंपीरियल बैंक को ही किसमें बदला दिया गया? एसबीआई बैंक में। तो अगर पूछा जाता है कि एसबीआई बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, तो वो हुआ था 1955 में हुआ था। किसमें हुआ था? 1955 में। अगर बात करें एसबीआई बैंक के अध्यक्ष कौन है, तो वो है दिनेश खारा। कौन है? दिनेश खारा। इसमें क्वेश्चन बनता है कि बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था दोस्तों, तो जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था दोस्तों, वह उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में क्या हुआ था, चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। तो ये सारे जो क्वेश्चन दोस्तों ये आपको याद होने चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आप इन सारे क्वेश्चन को याद रख पाएंगे। और आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगले अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा, ठीक है। जय हिंद।